क्या आपने कभी सोचा है कि हम रोज़ाना नहाते हैं, अच्छे से अपनी स्किन को वॉश भी करते हैं और इवन वीकली स्क्रब भी करते हैं, लेकिन फिर भी हमारी skin dull, dry and dark क्यों नज़र आती है और क्यों हमें बार बार skin brightening and whitening remedies की ज़रूरत पड़ती है? कई सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हम अपनी आंखों से नहीं देख पा रहे होते, लेकिन उसका असर हमारी स्किन पर डायरेक्टली पड़ता है। जैसे कि सनरेज की वजह से स्किन डल हो जाती है, डैमेज हो जाती है, पोल्यूशन की वजह से स्किन पर डलनेस आ जाती है, डेड स्किन लेयर आ जाती है और वो हमारी स्किन को काफ़ी ख़राब बना देती है। इसके अलावा एवर चेंजिंग वेदर हमारा है, जिसकी वजह से हमारी स्किन कभी एक्सेसिव ड्राई और कभी एक्सेसिव ऑयली हो जाती है, अच्छी नहीं रह पाती। अभी सारी चीज़ें हमें दिखाई तो नहीं देती हैं, लेकिन हमारी स्किन इन्हें फील कर रही होती है, हमारी स्किन इन सारी चीज़ों को बर्दाश्त कर रही होती है और उसकी वजह से रिजल्ट निकल कर आता है आपकी ड्राई, डैमेज, डल स्किन। और हमारी skin day by day darker होती चली जाती है और हम सोचते हैं कि हमारा स्किन कॉम्प्लेक्शन कैसा हो गया है, हम तो कभी अच्छे दिख ही नहीं सकते। भाई बिल्कुल अच्छे दिख सकते हैं, बशर्ते आप इस वीडियो को फॉलो करें। तो आज मैं आपको एक skin brightening, whitening, lightening remedy देने वाली हूँ, जिसके इस्तेमाल से आपको एक बहुत खूबसूरत सा निखार दिखने वाला है, वो भी वन वॉश के अंदर। गारंटी है, आप करके देख लीजिएगा और उसके बाद आप आके मुझे comment box में लिखने वाले हैं कि वाह क्या रेमेडी बताई है आपने। ये रेमेडी आप अपने फेस पर ही नहीं बल्कि आप अपनी पूरी बॉडी पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने फेस के साथ साथ अपनी पूरी बॉडी को भी निखार सकते हैं। नहाते टाइम इसका एप्लीकेशन कीजिएगा और आप देखेंगे कि डे बाय डे किस तरह से आपकी स्किन को एकदम चमका दिया है इसने, जैसे कि कोई बॉडी पॉलिशिंग आपने कर ली हो। आपकी डल एंड ड्राई स्किन को ये स्मूथ एंड ग्लोइंग बनाएगी। एज इट इज इस्तेमाल करना, स्किन कॉम्प्लेक्शन को निखारने का काम करेगी। कहीं जाना भी है, कोई फेस पैक लगाने की जरूरत नहीं है, इसी को आप एज अ फेस पैक इस्तेमाल करके देखिएगा, इंस्टेंट निखार आपको मिलेगा। तो हर तरीके से ये ऑल इन वन रेमेडी है जिसमें बहुत सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं। लेकिन इसे बनाने के प्रोसेस से लेकर एप्लीकेशन तक आपको इस वीडियो को कम्प्लीटली देखना है और ढंग से समझना है और जैसे मैं बताऊं बिल्कुल वैसे ही इस्तेमाल करना है, तभी आपको सेम रिजल्ट्स मिलेंगे। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट आपको चाहिए होगा, वो है रेड लेंटिल, यानी कि लाल मसूर की दाल आपको चाहिए। हाफ कप आपको रेड लेंटिल लेनी है। ये दाल आपकी स्किन से पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट्स को रिमूव करने में बहुत अच्छे से काम करती है। Skin whitening and lightening properties इसके अंदर होती है और काफी ज्यादा उपटन में भी इस्तेमाल ये की जाती है। सेकंड हमारा इंग्रेडिएंट है जो स्पेशली skin whitening के लिए जाना जाता है और उसका नाम है राइस। हाफ कप आपको राइस लेना है। ये राइस आपकी स्किन को निखारने का तो काम करेगा ही, whitening देने का तो काम करेगा ही, साथ में उसकी डलनेस को भी रिमूव करेगा। हाफ कप आपको यहाँ पर राइस लेना है। अब नेक्स्ट मैजिकल इंग्रेडिएंट इसके अंदर हमें डालना है ऑरेंज पील पाउडर। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि ऑरेंज पील पाउडर घर पर बहुत आसानी से प्रिपेयर हो जाता है।
तो आप वही बना लीजिए। तो आपको ऑरेंज चाहिए, उसके छिलके आप लेकर धूप में सुखा लीजिएगा और इसे ग्राइंड करके और छान कर एक फाइन सा पाउडर बनाकर रख लीजिएगा। वन फोर्थ कप के करीब आपको ये ऑरेंज पील पाउडर चाहिए होगा। आपकी स्किन स्पेशली डल है, डार्क है, डलनेस बहुत ज़्यादा है, तो ये आपकी स्किन से इन सारी की सारी प्रॉब्लम्स को हटाकर आपको ब्राइटर, लाइटर, वाइटर स्किन देने वाला है। अब इसके अंदर नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जाएगा जो स्पेशली स्किन brightening में काम करता है, दाग धब्बों को कम करने में काम करता है, वो है टर्मरिक। तो आपकी स्किन एंड बॉडी के लिए आप वाइल्ड टर्मरिक, जिसे हम हिंदी में कस्तूरी हल्दी भी कहते हैं, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। वो आप ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं क्योंकि उससे स्किन पर पीलापन नहीं आता है और वो ज़्यादा इफेक्टिव होती है स्किन पर। या फिर आप घर में रखी हुई हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप वाइल्ड टर्मरिक ले रहे हैं तो आपको कम से कम दो बड़े चम्मच भर के वाइल्ड टर्मरिक इसके अंदर डालना है। और अगर घर वाली हल्दी ले रहे हैं तो बस आधा चम्मच हल्दी ही इसके लिए काफ़ी रहेगी क्योंकि वो थोड़ा सा स्टेन छोड़ती है। तो इन सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और फाइन सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। अब यही मिक्सचर, यही पाउडर आप लेने जाएंगे मार्केट से तो आपको हज़ार पंद्रह सौ रुपये से कम में नहीं मिलेगा और उसकी भी कोई श्योरिटी नहीं है कि वो नेचुरल है बिल्कुल और कोई साइड इफेक्ट नहीं करेगा, क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ मिलावट हो सकती है। लेकिन क्योंकि हमने यहाँ पर ये पाउडर घर पर प्रिपेयर किया है, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक है, हंड्रेड परसेंट सेफ है and hundred percent no side effect है इसके, तो ज़रूर इसे ट्राई करके देखिएगा। आप इसे एयरटाइट कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं और महीनों महीनों ये पाउडर आराम से चल जाएगा। दो तीन महीने के लिए तो एटलीस्ट बनाकर रख ही सकते हैं, इसमें ख़राब होने की कोई गुंजाइश नहीं है। अब इसको लगाना कैसे है, देखिए जब भी आपको नहाने जाना हो उससे पहले आप इस रेमेडी की प्रिपरेशन करेंगे। प्रिपरेशन करने के लिए अगर आप फेस पर इस्तेमाल करते हैं तो एक चम्मच पाउडर काफ़ी रहेगा। पूरी बॉडी पर आपको इस्तेमाल करना है तो वन फोर्थ कप के करीब आपको ये पाउडर चाहिए होगा। बाउल में निकाल लीजिएगा और अब आप इसके अंदर ऐड करेंगे टोमेटो जूस, टमाटर का रस, जो कि skin lightening brightening में बहुत अच्छे से काम करता है, आपकी स्किन के सारे डार्क स्पॉट पिगमेंटेशन को रिमूव करेगा। तो यहाँ पर इसमें हम टोमेटो जूस मिलाएंगे और हम इसके अंदर या तो रोज वाटर मिलाएंगे या फिर आप इसके अंदर थोड़ा सा वाटर मिलाकर भी इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर सकते हैं। एक उपटन जैसा फेस पैक आप बना सकते हैं। इवन ये बॉडी पैक है, पूरी बॉडी पर आपको अप्लाई करना चाहिए। तो ये आपकी स्किन को इतना निखारेगा, इतना निखारेगा कि पहले ही वॉश से आपको नजर आने लग जाएगा अंतर। तो इसको लगाने का तरीका क्या है, इसे आपको लगाना है अपनी स्किन को पहले हल्का सा गीला कर लीजिएगा, क्योंकि जब ड्राई रहती है ज़्यादा स्किन तो वो उतना अच्छे से अब्जॉर्ब नहीं कर पाती चीज़ों को। तो हल्का सा वेट कर लीजिएगा स्किन को और फिर इस उपटन को मलते हुए लगाइएगा। अच्छे से मसाज करते हुए इस फेस पैक, बॉडी पैक का आपको एप्लीकेशन करना है। तीस मिनट के लिए अपनी स्किन पर छोड़ दीजिएगा सूखने के लिए। और अब इसे हटाना कैसे है, आप किसी बाउल में मिल्क ले सकते हैं या फिर मिल्क की जगह आप वाटर भी ले सकते हैं। थोड़ा सा हाथों को आप गीला कर लीजिएगा और ये जो सूखा हुआ उपटन है इसे आपको हल्का हल्का रब करते हुए उतारना है। इससे क्या फ़ायदा होगा? देखिए, मैंने आपको पहले ही बोला था स्टार्टिंग में कि डेड स्किन लेयर की वजह से डलनेस आती है स्किन पर, तो वो डलनेस हटाने के लिए वो डेड स्किन को हटाना ज़रूरी है। तो वो डेड स्किन कैसे जाएगी? इस स्क्रब से। ये स्क्रब भी कर रहा है, ये फेस पैक भी है, स्किन brightening एंड whitening भी कर रहा है, ऑल इन वन है ना ये रेमेडी, तो आपको ज़रूर इस्तेमाल करनी चाहिए। तो अच्छे से रब करिए, डेड स्किन लेयर आपकी पहले ही वॉश में रिमूव हो जाएगी। उसके बाद आप नहा लीजिएगा, अच्छे से वॉश कर लीजिएगा अपनी स्किन को, और उसके बाद पहले और अब की स्किन में आप एक बार अंतर देखिएगा, आपको कितनी ज़्यादा चमकती हुई अपनी स्किन नज़र आने वाली है। लेकिन बशर्ते जैसे मैंने बताया है एप्लीकेशन बिल्कुल वैसे ही करना है। इस रेमेडी के अंदर आपको कुछ भी एक्स्ट्रा मिलाना या फिर घटाना नहीं है। ज़्यादातर लोग मैसेज में यही करते हैं कि क्या हम ये स्किप कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं स्किप कर सकते। देखो, मैं 100% गारंटी ले रही हूँ ना इस रेमेडी की, तो आपको भी 100% फॉलो करना है इसको। अगर थोड़ा बहुत भी इधर उधर आप करोगे ना, कोई चीज़ इंग्रेडिएंट नहीं डालोगे तो वो रिजल्ट नहीं आ पाएंगे जो कि मैं आपको बता रही हूँ। तो इस रेमेडी को वीक में कम से कम 3-4 बार इस्तेमाल करके देख लीजिए और फिर बताइएगा कि आपका कॉम्प्लेक्शन अच्छा हुआ या नहीं, आपको सॉफ्ट सपल स्किन मिली या नहीं। ज़रूर बताइएगा, मैं comment box में इंतज़ार करूंगी आप सभी लोगों के कुछ ना कुछ लिखने का। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की रेमेडी। अगर आपको पसंद आई है रेमेडी, वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, सबके साथ शेयर कीजिएगा। आगे आने वाले त्योहारों, शादियों में इसका इस्तेमाल ज़रूर करके देखिएगा। और बेहतर रेमेडीज़ के लिए आप मुझे INSTAGRAM पर भी फॉलो कर सकते हैं। अब मैं आप लोगों से मिलूंगी एक और कमाल की रेमेडी वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।